परिश्रम का नहीं कोई विकल्प, कर लो लाभ का संकल्प। मनुष्य एक दिन में कभी सफल नहीं होता, यह संभव भी नहीं है, लेकिन सफलता न मिलने के कारण वह रुक नहीं सकता। इस महीने में कन्या राशि के जातकों ने इस बात को विशेष रूप से ध्यान में रखना चाहिए। सफलता एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, इसलिए लगातार कार्यरत रहना आवश्यक होता है। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम नवंबर महीने के राशिफल को समझ रहे हैं। आज के भाग में हम कन्या राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा, इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। राशिफल पूरी तरह से ग्रहों की स्थिति पर निर्भर करता है। तो आइए पहले कन्या राशि के लिए इस महीने की महीने की ग्रह स्थिति को समझते हैं। उस ग्रह स्थिति के अनुसार विभिन्न दृष्टिकोण से यह महीना कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा, इसका हम विस्तार से विश्लेषण करेंगे। नवंबर महीने में कन्या राशि के लिए ग्रह स्थिति का विचार करें तो आपका राशि स्वामी बुध ग्रह महीने की शुरुआत में आपके राशि में ही विराजमान है। दो नवंबर को वह तुला राशि अर्थात आपके धन स्थान में प्रवेश करेगा। उसके बाद आपका धनेश शुक्र ग्रह चतुर्थ स्थान में विराजमान है। यह पूरा महीना वो वही रहेगा। तृतीयेश मंगल ग्रह आपके द्वितीय स्थान में विराजमान है। वह उसके शत्रु की राशि आती है। चतुर्थेश एवं सप्तमेश गुरु महाराज आपके पंचम स्थान से यात्रा कर रहे हैं। बीस नवंबर को वो राशि परिवर्तन कर आपके षष्ठ स्थान में प्रवेश करेंगे। पंचमेश एवं षष्ठेश शनि महाराज आपके पंचम स्थान में विराजमान है। पूरा महीना वे वही रहेंगे। साथ ही लाभेश चंद्रमा महीने के पहले दिन सिंह राशि में होगा। उसके बाद हर दो ढाई दिन में राशि परिवर्तन कर भ्रमण करेगा। आपके व्ययेश रवि महाराज द्वितीय स्थान में आकर नीच अवस्था को प्राप्त हुए हैं। वहाँ वे मित्र मंगल ग्रह के साथ विराजमान है।
राहु ग्रह वृषभ राशि अर्थात आपके भाग्य स्थान में विराजमान है। साथ ही केतु ग्रह वृश्चिक राशि अर्थात आपके पराक्रम स्थान में विराजमान है। भाग्य स्थान का राहु कन्या राशि को अच्छे फल देता है, क्योंकि एक तो वह राशि स्वामी का मित्र ग्रह है, साथ ही पंचमेश के साथ उसका नवपंचम योग बन रहा है। इसीलिए भाग्य स्थान का राहु और तृतीय स्थान का केतु दोनों ही कन्या राशि के लिए लाभकारी होंगे। कुल मिलाकर कन्या राशि के लिए ग्रह स्थिति कुछ इस प्रकार है, जिसके अनुसार अब हम उसके प्रभाव को विस्तार से समझेंगे।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना कन्या जातकों के लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा। इस महीने में आपका व्यक्तित्व आनंद एवं ऊर्जा से परिपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि राशि स्वामी राशि में ही है, जिसके कारण पिछला महीना आपका आपके लिए अत्यंत शुभ रहा। इस महीने भी राशि स्वामी जब द्वितीय स्थान अर्थात धन स्थान में जाएगा, तब सुबह उठकर आपके दिमाग में सबसे पहले जो विचार आते हैं उसमें पहला विचार आर्थिक मामलों का होगा। पैसे कैसे कमाएं या आर्थिक लेन देन कैसे करें, आर्थिक लाभ कैसे प्राप्त हो सकता है, यह विचार करते हुए आपकी सुबह समृद्ध होती है। यह स्थिति 20 नवंबर तक रहेगी। उसके बाद आप आर्थिक लाभ की प्राप्ति के लिए प्रयास कैसे करें, परिश्रम कैसे करें, इस मार्ग की ओर अग्रसर होंगे। संक्षेप में यह महीना आपके व्यक्तित्व को समृद्ध करेगा। आपको उसका अधिकतम उपयोग करना चाहिए। परिवार, पारिवारिक दृष्टि से विचार करें तो द्वितीय और द्वितीय स्थान में विराजमान ग्रह महत्वपूर्ण होते हैं। आपके द्वितीय स्थान में उपस्थित नीच अवस्था के रवि ग्रह और तुला राशि का मंगल, साथ ही द्वितीय शुक्र ग्रह शत्रु राशि में यह स्थिति निर्माण हुई है। इस स्थिति का विचार करें तो पारिवारिक सुख शांति में कहीं न कहीं कमी उत्पन्न होगी। कारण होने पर और न होने पर भी विभिन्न प्रश्न उपस्थित होंगे। साथ ही विवाद होना, अनावश्यक चर्चाओं का बढ़ना, माता के स्वास्थ्य की समस्या निर्माण होने जैसे विभिन्न प्रश्न उपस्थित हो सकते हैं। इस बात को ध्यान में रखते हुए आपको जागरूक रहकर उचित प्रयास करने की आवश्यकता है, वह आपके लिए उपयुक्त रहेगा।
पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो परिश्रमेश की स्थिति अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। आपका परिश्रमेश मंगल ग्रह परिश्रम के व्यय स्थान अर्थात तुला राशि में विराजमान है, जिसका परिणाम है कि आप परिश्रम करने की अपेक्षा परिश्रम से बचने के लिए अधिक इच्छुक हो सकते हैं। विचारों की दिशा भी निरंतर बदलती रहेगी। आज का काम कल करते हैं, कल का काम परसों करें तो क्या गलत होगा, इस दृष्टि से आप विचार करेंगे, जो मूल रूप से गलत है। इसलिए कार्यपूर्ति कैसे हो सकती है, परिश्रम में निरंतरता कैसे बनाए रखें, इसका विचार करना आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए। वास्तु, वाहन, भूमि और सुख शांति के दृष्टि से विचार करें तो यह महीना कन्या जातकों के लिए लाभकारी कहा नहीं जा सकता। इसलिए जो लोग वास्तु या वाहन के संदर्भ में विचार कर रहे हैं उन्हें सलाह दी जाती है कि थोड़ी प्रतीक्षा करें, क्योंकि वास्तु वाहन के लिए यह अवधि कतई लाभकारी नहीं है। चतुर्थेश गुरु महाराज महीने की शुरुआत में नीच राशि और उसके बाद षष्ठ स्थान में रहेंगे, जिसके कारण इस महीने में वास्तु वाहन के योग नहीं है। वैसे भी यह चीज़ें कोई हर रोज़ लेता नहीं है, इसलिए थोड़ा रुक जाइए। शुभ समय की प्रतीक्षा करें ताकि उससे आपको लाभ की प्राप्ति हो सके। इस अवधि में घर में सुख शांति कहीं खो जाएगी। साथ ही अपने माता के स्वास्थ्य का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। कुल मिलाकर सब दृष्टियों से कन्या जातकों को विशेष ध्यान रखना होगा। शिक्षा शिक्षा एवं इष्ट देव की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना कन्या राशि के जातकों के लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा। इस माह विशेष शैक्षणिक सफलता आपको प्राप्त हो सकती है। अर्थात कितने भी संकट आए, घर में अशांति उत्पन्न हुई हो, घर में विभिन्न प्रश्न उपस्थित हुए हो, परेशानियां उत्पन्न हुई हो, फिर भी इष्ट देव के आशीर्वाद आपके पीछे मजबूती से खड़े होंगे। आप जिस भी क्षेत्र में अध्ययन कर रहे हो उसमें आपको बड़ी सफलता प्राप्त होगी। खासकर जो जातक मेडिकल इंजीनियरिंग के क्षेत्र में अध्ययन कर रहे हैं उनके लिए यह अवधि विशेष रूप से लाभकारी है। लेकिन जो जातक किसी कला के क्षेत्र में अध्ययन कर रहे हैं उनके लिए यह अवधि संघर्षपूर्ण है।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो इन सब का कारक ग्रह आपका षष्ठेश षष्ठ के व्यय स्थान से यात्रा कर रहा है। आपके षष्ठेश शनि महाराज है, वे स्वयं के स्थान व्यय स्थान में विराजमान है, जिसके कारण वात के प्रश्न, हाथ पैर का दुखना निरंतर चलता रहेगा। कभी हाथ में दर्द होगा तो कभी पैर दर्द होने का कार्यक्रम चलता रहेगा। अर्थात यह स्थिति केवल कुछ ही दिनों के लिए है। जैसे ही शनि महाराज का गोचर बदलेगा वैसे ही आपका स्वास्थ्य अच्छे से साथ देगा। प्रतिस्पर्धी एवं शत्रु आपको गत दो वर्षों से परेशान कर रहे हैं, वही स्थिति बनी रहेगी। ऐसा कहा जाता है कि बुद्धिमान व्यक्ति कभी भी कोर्ट की दहलीज को पार करता नहीं है। उसमें यदि ऐसी प्रतिकूल ग्रह स्थिति हो तो कोर्ट की दहलीज कतई ही पार करनी नहीं चाहिए। इसलिए यदि कोई कोर्ट केस का विषय आ रहा है तो उससे बचना ही आपके लिए लाभकारी रहेगा। साथ ही इस अवधि में महत्वपूर्ण दस्तावेजों का भी आपको विशेष ध्यान रखना होगा। बिना पढ़े या समझे किसी भी कागज पर हस्ताक्षर न करें, क्योंकि समय जब खराब चल रहा हो तो छोटी से छोटी गलती बड़ा प्रभाव कर सकती है। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो कन्या जातक नौकरी कर रहे हैं, उनके लिए महीने का पहला पखवाड़ा लाभकारी रहेगा। साथ ही जो जातक व्यवसाय व्यापार कर रहे हैं उनके लिए महीने का दूसरा पखवाड़ा शुभ एवं लाभकारी रहेगा। अर्थात यह लाभ के संबंध में हुआ। लेकिन जो जातक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए दूसरा पखवाड़ा तो व्यावसायिक जातकों के लिए पहला पखवाड़ा संघर्ष से भरा रहेगा। ऐसी उलट पुलट स्थिति इस माह रहने वाली है। इसे ध्यान में रखते हुए उस अनुसार ही आपको काम की योजना बनानी चाहिए। भाग्य भाग्य की दृष्टि से विचार करें तो कुंडली में भाग्येश की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। आपका भाग्येश भाग्य के अष्टम स्थान में विराजमान है, लेकिन त्रिकोण का स्वामी जब केंद्र स्थान में विराजमान होता है तब वह विशेष लाभ प्रदान करता है। साथ ही 2 नवंबर से 20 नवंबर तक वह आपके राशि स्वामी के साथ लाभ योग बना रहा है।
उसके भी आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। संक्षेप में इस माह आपको भाग्य का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। फिर भी परिश्रम का कोई विकल्प नहीं है, यह बात आपको विशेष रूप से ध्यान में रखनी होगी। साथ ही भाग्य स्थान में विराजमान राहु ग्रह कृत्तिका नक्षत्र से यात्रा कर रहा है, जिसके कारण आपके साथ कुछ अप्रत्याशित घटना हो सकती है, क्योंकि कृत्तिका नक्षत्र का राहु थोड़ा सावधान रहने की सूचना देता है। वह विशेष रूप से आपके भाग्य स्थान में विराजमान है, इसलिए आपको सब चीज़ों पर सावधानी देनी चाहिए। कर्म कर्म की दृष्टि से विचार करें तो कर्मेश की स्थिति अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। आपके कर्मेश बुध ग्रह महीने की शुरुआत में स्वराशि, उसके बाद दो तारीख को मित्र की राशि और 20 नवंबर को शत्रु के राशि में प्रवेश करेंगे। कुल मिलाकर विचार करें तो 20 नवंबर तक आपके कर्मों की दिशा सही रहेगी। उसके बाद आप केवल हार्ड वर्क ही करेंगे। सुबह उठने के बाद से ही दौड़ना शुरू करेंगे, लगातार काम करते रहेंगे, लेकिन उसमें स्मार्ट वर्कनेस नहीं होगा। वैसा विचार भी आप नहीं करोगे, जिसके कारण आपको इस अवधि के लिए विशेष रूप से सलाह दी जाती है कि इस महीने में कम से कम 10 मिनट अवश्य विचार करें। हम जो कार्य कर रहे हैं क्या वह सही दिशा में है, यह विचार करने के बाद ही काम की शुरुआत करें ताकि आपके लिए लाभकारी रहे। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो कन्या राशि का लाभेश चंद्रमा जो लगातार परिक्रमा करता रहता है, लेकिन पंचम स्थान में गुरु और शनि महाराज जैसे दो बड़े एवं महत्वपूर्ण ग्रहों की आपके लाभ स्थान पर दृष्टि पड़ रही है, जो आपके लिए लाभ की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस दृष्टि का विचार करें तो साथ ही राशि स्वामी का विचार करें तो लाभ के विभिन्न अवसर प्राप्त होंगे, उनका आपको पूरा उपयोग करना चाहिए। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो आपके व्यय रवि महाराज द्वितीय स्थान में नीच अवस्था को प्राप्त होकर यात्रा कर रहे हैं। इस स्थिति का परिणाम यह है कि जो कन्या जातक विदेश में स्थित है उनके लिए अप्रत्याशित खर्च उत्पन्न होंगे।
अप्रत्याशित रूप से कोई प्रश्न सामने आएगा। अन्य सभी जातकों की दृष्टि से कहा जाए तो व्यय जब नीच अवस्था में होता है, तब मनुष्य जाने अनजाने में अनुचित जगह पर अनुचित कारणों से पैसा खर्चा करता है या पैसे कहीं खोने या नुकसान होने की संभावना होती है। इसलिए इस अवधि में आपको अत्यंत सावधान रहने की आवश्यकता है। शुभ दिन और अशुभ दिन। जीवन सुख दुख चढ़ उतार से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी हो नहीं सकता। तदनुसार हर दिन सभी के लिए समान नहीं हो सकते। महीने के कुछ दिन सुख, संतोष और सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से कन्या जातकों के लिए दो, ग्यारह और बीस नवंबर यह दिन विशेष रूप से सुखदायक एवं शुभ होंगे। साथ ही नौ, सत्रह और सत्ताईस यह दिन अशुभ एवं तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं, समस्याओं का अनुभव करेंगे, तो यह मानसिकता आपको बनानी होगी और आगे बढ़ना होगा। उपाय। इस नवंबर महीने के उपाय के संदर्भ में जब हम सोचते हैं तो खासकर इस महीने के त्योहार, उत्सव, विशेष ग्रह स्थिति, नीच राशि से होने वाले ग्रहों का गोचर, इन सब बातों का ध्यान रखते ही है। लेकिन हर महीने हम जो अलग-अलग उपाय आपको बताते हैं उसमें से कुछ उपाय यदि पूरे वर्ष में समय या स्थिति के अनुसार आप करते रहे तो भी उपयुक्त रहेगा, ताकि आपके निजी जीवन में यदि कोई संकट आए तो आप अपनी राशि के अनुसार उसका समाधान कर सकें। इसी के अनुसार कन्या राशि के जातकों ने इस माह में बड़े ही भक्ति भाव से, श्रद्धा से रुद्राभिषेक करना चाहिए। साथ ही भगवान शिव शंकर की उपासना करनी चाहिए, आपके लिए अत्यंत लाभकारी रहेगा। इसके अलावा आपको वातजन्य पदार्थों का सेवन नहीं करना है। यह उपाय आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगे। तो मुझे लगता है कन्या जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा, यह जानने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।